Hello friends, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। आज किसी भी प्लांट की केयर नहीं शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड्स। एक्चुअली मैंने इस Deer Set की जब शॉपिंग की थी तो मैंने आप लोगों के साथ वीडियो शेयर किया था और उस समय पे मैंने कहा था कि मैं इसकी सेटिंग जहाँ भी करूँगी अपने गार्डन एरिया में करूँ, चाहे जहाँ भी इस Deer Set को रखूँ, तो आप लोगों के साथ एक छोटा सा अपडेट ज़रूर शेयर करूँगी। तो आज वही करने वाली हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा मेरे channel gardening with Geet Kumar को। तो फ्रेंड्स, ये जो Deer Set है, वैसे तो अभी मैंने इसके परमानेंट जगह इसके लिए अभी ढूंढा नहीं है कि इसको कहाँ रखूँगी। फ़िलहाल इसको मैंने अपने डाइनिंग टेबल पे रखा है और इसके आसपास कुछ ग्रीनरी ऐसा लुक देने के लिए कि जंगल जंगल लुक थोड़ा सा देने के लिए इसके आसपास मैंने कुछ प्लांट्स भी रख दिए हैं। तो यही ये देखिए, ये कुछ प्लांट्स हैं। तो ये नियॉन पोथोस रख दिया जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है इसके आसपास। तो फ्रेंड्स, ये जो Deer Set है इसकी शॉपिंग मैंने ऑनलाइन की थी अमेज़ोन से और ये प्रोडक्ट अगर आप लोगों को लेना हो तो इसका लिंक मैंने शेयर किया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप लोग चेक कर सकते हैं अगर लेना हो आप लोगों को भी। तो तो इसके पास मैंने ये सिंगोनियम का एक प्लांट रख दिया है और Swiss cheese है फ्रेंड्स, Swiss cheese का प्लांट है और ये है फ्रेंड्स जेड प्लांट। तो ये कुछ प्लांट्स अभी रख दिए ऐसे टेम्परेरी मैंने ऐसे ही रखा हुआ है, बाद में फिर से इसे किसी अच्छे जगह में रखूँगी, परमानेंट सेट कर दूँगी जहाँ पे और भी ज़्यादा प्लांट्स होंगे इसके आसपास, तो बिल्कुल ही जंगल लुक आएगा। और इसके अलावा भी मैंने कुछ प्लांट्स रखे हैं फ्रेंड्स इसके आसपास, नीचे की तरफ भी रखा है तो वो भी आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये नीचे की तरफ है, डाइनिंग टेबल के नीचे का एरिया है ये। और यहाँ भी मैंने कुछ प्लांट्स लगा रखे हैं। ये सिंगोनियम का प्लांट है, इसके बाद जेड प्लांट है, ये मैंने मिट्टी के पॉट में लगाया है। और ये फ्रॉग है फ्रेंड्स, मिट्टी का मेंढक। तो इसमें भी देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ चल रही है जेड प्लांट की। ये कम्प्लीटली आउटडोर ही रखती हूँ इस प्लांट को मैं, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही थी तो इसीलिए मैंने इसको अभी अंदर ले लेकर आ गई हूँ मैं। मैंने सोचा ये प्लांट कहीं ज़्यादा ख़राब ना हो जाए गर्मी से, क्योंकि बहुत ही प्यारा लगता है ये प्लांट मुझे। और इसके बाद अरेका पाम लगा रखा है मैंने इस खूबसूरत ceramic पॉट में फ्रेंड्स। ये देखिए, इसकी भी ग्रोथ बहुत अच्छी चल रही है। और इसके बाद ये स्नेक प्लांट लगा रखा है जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। बीच में मैंने एक छोटा सा फ्रेंड्स, ये देखिए मार्बल क्वीन मनी प्लांट की एक वैरायटी होती है, उसको लगा रखा है। तो बहुत ही प्यारे लगते हैं प्लांट्स, Indoor Plants हैं बेसिकली। तो घर के अंदर आप ऐसी जगह में देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कितनी अच्छी ब्राइट लाइट आ रही है। तो कोशिश करें आप भी जहाँ पे रखते हो इसी तरह की ब्राइट लाइट आए, तो ये प्लांट्स बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते हैं। तो बहुत अच्छा रहता है इनकी ग्रोथ के लिए और समय समय पे इन प्लांट्स में ज़रूर थोड़ी बहुत धूप दिखा दिया करें, दो तीन घंटे की सुबह की हल्की धूप। अभी तो वैसे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है तो अभी उतनी ज़रूरत नहीं है इन प्लांट्स को ज़्यादा धूप की या कम धूप की भी। वैसे कम धूप अगर सुबह की मिल जाती है अभी भी गर्मियों में भी, बहुत दिनों तक अगर आप नहीं दिखा रहे हैं और नहीं दिखाया हो तो ज़रूर दिखा दें फ्रेंड्स। ग्रोथ अच्छी होती रहती है प्लांट्स की और बहुत ही अच्छे लगते हैं ये प्लांट्स। Air purifying plants होते हैं, Indoor Plants जो होते हैं ज़्यादातर। और मैंने जो आपके साथ अभी शेयर किया है फ्रेंड्स, ये सारे ही प्लांट्स जो है एयर प्यूरीफाइंग हैं, हवा को साफ़ करने वाले प्लांट्स होते हैं ये सारे। और जितने भी केमिकल्स होते हैं, पॉल्यूटेंट्स होते हैं जो हवा में, उसको प्यूरीफाई करते हैं ये पौधे बहुत अच्छे तरीके से। तो बहुत ही खूबसूरत आपके घर को एक स्टाइलिश लुक भी देते हैं, हवा को भी प्यूरीफाई करते हैं। और प्लांट्स भी फ्रेंड्स स्टडी में प्रूव हो चुका है कि प्लांट्स जो हैं वो मेंटल स्ट्रेस के लिए, जो आजकल स्ट्रेसफुल लाइफ चल रही है लोगों की, बहुत ज़्यादा लोग डिप्रेशन में भी चले जाते हैं, तो प्लांट्स अगर प्लांट्स के बीच में रहा जाए तो एक स्टडी में प्रूफ हो चुका है कि प्लांट्स के बीच रहने से डिप्रेशन भी, डिप्रेशन जैसी बीमारियां भी कम होती है। और कुछ लोग तो डिप्रेशन की बीमारियों से प्लांट्स के बीच में रहने के बाद पूरी तरह से ठीक भी हो चुके हैं, तो ऐसा भी देखा गया है स्टडीज़ में। तो आप लोगों ने भी अगर प्लांट नहीं लगाए हो तो ज़रूर प्लांट लगाएं। ये हर तरह से, हर तरह से ही बेनिफिशियल है घर में रखना। तो I hope friends आप लोगों को ये प्लांट वीडियो पसंद आया होगा। और आप लोगों को फ्रेंड्स मैंने जितने भी Gardening से रिलेटेड जो भी चीज़ें ख़रीदी हैं आज तक, ऑनलाइन जो ख़रीदी है ख़ास तौर से अमेज़ोन से, तो एन पी के हो चाहे वो फिर या कोई टूल हो Gardening के लिए, तो हर आ, हर चीज़ की जो शॉपिंग की है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया है। अगर आप लोगों को चेक करना हो तो आप लोग उस डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। तो यही था आज का हमारा वीडियो। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.